हेलो फ्रेंड्स, आज इस video में हम जानेंगे कि पीरियड्स के दौरान वो कौन से दिन हैं जिन दिनों में संबंध बनाने से प्रेगनेंसी ठहरने के चांसेस मैक्सिमम रहते हैं और किस तरीके से आप उन दिनों का पता कर सकते हैं। जैसा कि हमने पहले भी बात किया है कि कोई भी लेडी का जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है वो ऑन एन एवरेज 21 से 35 दिन का रहता है, लेकिन अगर पीरियड 21 दिन से पहले या 35 दिन के बाद में आ रहे हैं तो हम उसे बोलते हैं इर्रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल्स। अदरवाइज 21 से 35 दिन के पीरियड में इंटरवल में अगर आपके पीरियड आ रहे हैं तो इसका मतलब आपके पीरियड्स रेगुलर हैं और एक रेगुलर साइकिल में पीरियड्स आने के लगभग 12 से 14 दिन पहले एग मैच्योर होकर के रिलीज़ होता है। एग की लाइफ रहती है 24 आवर्स और स्पर्म जो कि मेल गैमीट है वो अगर फीमेल बॉडी में इंट्रोड्यूस होता है तो उसकी लाइफ होती है लगभग 3 से 4 दिन की। अगर हम इन सब प्रिंसिपल्स को अपने दिमाग में रखते हैं तो इसका मतलब ये है कि एग रिलीज़ होने के 3-4 दिन के पहले, एग रिलीज़ होने वाले दिन और एग रिलीज़ होने के एक दिन बाद तक अगर संबंध बनाया जाता है तो इस दौरान प्रेगनेंसी ठहरने के चांसेस मैक्सिमम होते हैं। लेकिन ये भी फैक्ट है कि उन दो में से एक महिला जो प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही है उन्हें इस बारे में नॉलेज नहीं होती है और वो ज़्यादातर गलत दिनों में संबंध बनाते हैं, जिससे प्रेगनेंसी ठहरने के चांसेस कम हो जाते हैं और अननेसेसरली उन्हें लगता है कि उनके शरीर में कोई दिक्कत है या उनके रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम है जिस वजह से प्रेगनेंसी नहीं ठहर रही है। जबकि हकीकत ये होती है कि उन्हें पता ही नहीं है कि उनके फर्टाइल डेज कौन से हैं, किन दिनों में वो रिलेशनशिप बनाएं जिससे प्रेगनेंसी ठहर सकती है। जिन लेडीज़ के पीरियड्स रेगुलर हैं वहाँ पे तो ये फॉर्मूला बहुत इजी है अप्लाई करना और इस फॉर्मूले को अप्लाई करके आप अपने फर्टाइल डेज को कैलकुलेट कर सकते हैं। यानी कि जिस दिन आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपके पीरियड्स आने को हैं उससे 12-14 दिन पहले आपका एग रिलीज होगा, तो ऑन एन एवरेज पीरियड के 10वें दिन से लेकर के अगले 10 दिन तक अगर आप एक एक दिन छोड़ करके रिलेशनशिप रखते हैं तो प्रेगनेंसी ठहरने के चांसेस मैक्सिमम हैं। प्रॉब्लम आती है उन कपल्स में जहाँ पे पीरियड्स इरेगुलर हैं या हस्बैंड वाइफ अलग अलग सिटीज़ में रहते हैं या उनको किसी तरीके की प्रॉब्लम है जिस वजह से उनका फ्रिक्वेंसी ऑफ लव मेकिंग कम है और उनको ये जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि प्रिसाइजली वो ऐसे कौन से दिन हैं जिस दौरान अगर वो रिलेशनशिप रखेंगे तो प्रेगनेंसी ठहर सकती है। तो ऐसे कपल्स के लिए 2-3 तरीके हैं जो कारगर साबित हो सकते हैं और वो इजीली अपने फर्टाइल डेज को कैलकुलेट कर सकते हैं।
एक होता है फॉलिकुलर मॉनिटरिंग, जो कि अल्ट्रासाउंड के ज़रिए किया जाता है। बहुत इजी है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इसके लिए आपका एक्सेस होना चाहिए अल्ट्रासाउंड के लिए। अगर आपके आसपास में ऐसा कोई क्लिनिक है जहाँ पे ट्रांसवजाइनल सोनोग्राफी होती है तो आप अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं और अपने फर्टाइल डेज को जान सकते हैं। लेकिन वो फीमेल्स जो कि इंटीरियर्स में रहती हैं या जो डॉक्टर विजिट नहीं ले पा रही हैं या अभी जैसे कोविड है या लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, तो ऐसे में वो क्या करें, वो हेल्प ले सकती हैं ओव्यूलेशन डिटेक्शन किट्स का। ये वो किट होती हैं जिनका इस्तेमाल वो घर पे खुद से ही कर सकती हैं और अपने फर्टाइल डेज को ईजिली जान सकते हैं। मार्केट में बहुत सारी ओव्यूलेशन डिटेक्शन किट्स अवेलेबल हैं। बेसिकली ये डिटेक्शन किट्स यूरिन में यानी कि पेशाब में वो हार्मोन्स की मात्रा को चेक करती हैं, जिससे हमें ये पता चलता है कि ovulation कब होने वाला है। अगर हमें ये पता चल जाएगा तो हम उस हिसाब से अपने रिलेशनशिप्स के डेज को डिसाइड करते हैं और साथ ही साथ में वो हार्मोन्स को भी चेक करते हैं जिससे हमें ये कंफर्म होता है कि ovulation हुआ है या नहीं। Ovulation कब होने वाला है, इसके लिए प्राइमरीली दो हार्मोन्स का रोल रहता है। एक होता है ईस्ट्रोजन और एक होता है एलएच। ईस्ट्रोजन लेवल ovulation से लगभग 3-4 दिन पहले अपने पीक पे पहुंचता है, यानी कि उसके वैल्यूज़ मैक्सिमम हो जाते हैं। तो अगर हमारा ईस्ट्रोजन लेवल दिखाई दे रहा है डिटेक्शन किट्स में, इसका मतलब ये है कि अगले 3-4 दिन में ovulation हो सकता है, तो हमारा संबंध बनाने का टाइम स्टार्ट हो गया है। और एलएच यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन जो है वो लगभग 24 से 36 घंटा पहले ovulation के रिलीज होता है और ये हाई अलर्ट दे रहा है कि नेक्स्ट डे आज रिलेशनशिप रखना ज़रूरी है। इसके बाद जो थर्ड हार्मोन है वो है प्रोजेस्ट्रॉन। प्रोजेस्ट्रॉन लेवल्स जो है यूरिन में तब बढ़ते हैं जब ovulation हो चुका होता है। तो अगर कोई किट ऐसी है जो हमें ये बताए कि हमें किन दिनों में संबंध बनाना है, कौन सा दिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और साथ ही साथ में ये कंफर्म कर दे कि ovulation हुआ है या नहीं, नथिंग बेटर देन that. ऐसी एक किट है जिसे मैं प्रेफर करती हूँ, वो है इनिटो। इनिटो के साथ एडवांटेज ये है कि ये FDA approved kit है। ये तीनों हार्मोन्स को यानी कि ईस्ट्रोजन, एलएच और प्रोजेस्ट्रॉन को यूरिन में चेक करती है। ये बहुत इजी है इसको यूज़ करना। साथ ही साथ में इसके साथ में एक ऐप भी है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं और ये जान सकते हैं कि आखिर कौन से दिन से आपको टेस्ट करना ज़रूरी हो जाता है। अदरवाइज़ ज़्यादातर फीमेल्स इसी बात को लेकर के कंफ्यूज रहती हैं कि ठीक है हम लोग किट तो यूज़ कर रहे हैं लेकिन डॉक्टर हम इसे कब से स्टार्ट करें, इसे कैसे समझें। लेकिन इनिटो के साथ में ऐसा कुछ भी इशू नहीं है, ये बहुत ही सिंपल है इसे यूज़ करना।
अगर हम इस किट की बात करें तो इस तरीके का बॉक्स जो है आपको एक मिलेगा। जैसे ही आप इस बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पे बहुत क्लियरली मेंशन है कि एक ऐप को जो कि ऐप स्टोर में ईजिली अवेलेबल है by the name Inito fertility and ovulation, आप इस ऐप को जो है अपने फ़ोन में डाउनलोड करिए। आप कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही आप इस ऐप को डाउनलोड करेंगे, हर किट के अंदर में एक यूनिक QR code होता है। आप अपने फ़ोन से इस QR code को स्कैन करेंगे और इस ऐप को आप अपने फ़ोन के साथ में पेयर कर सकते हैं। तो जब भी आप ये किट ऑर्डर करते हैं तो ऑर्डर करते टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि आप कौन सा फ़ोन यूज़ करने वाले हैं, उस फ़ोन को ज़रूर मेंशन करिए ताकि उसी के हिसाब से आपकी किट डिलीवर करी जाएगी। इस ऐप की मदद से आप अपने मेंस्ट्रुअल कैलेंडर को मेंटेन कर सकते हैं और ये ऐप आपको अलार्म देगा, आपको बताता रहेगा कि किस दिन से आपको ovulation टेस्ट करना ज़रूरी है। डिपेंडिंग कि आपने कितने मंथ की इसमें मेंस्ट्रुअल हिस्ट्री डाली है, ये आपको प्रिसाइजली बताएगा कि आपको पीरियड के कौन से दिन से टेस्ट करना स्टार्ट करना है। इसके अलावा इस किट के अंदर में ये इंफॉर्मेशन बुकलेट है जिसमें बहुत क्लियरली इंस्ट्रक्ट किया गया है कि किस तरीके से आप इस किट का इस्तेमाल करें, कैसे इस टेस्ट को करें और किस तरीके से उस टेस्ट को इंटरप्रेट करेंगे। किट के अंदर में इस तरीके का एक हैंडल आएगा जो कि इस मॉनिटर को आपके फ़ोन में फिक्स करने में हेल्प करेगा। ये मॉनिटर को पहले आप इस हैंडल में फिक्स करेंगे, किस तरीके से करना है वो भी आपकी इंफॉर्मेशन बुकलेट में बहुत क्लियरली मेंशन्ड है। और उसके बाद इस किट को आप अपने फ़ोन के साथ में फिक्स करेंगे जिस फ़ोन में आपने इनिटो ऐप डाउनलोड किया है। इनिटो ऐप के ज़रिए आपको पता चलेगा डिपेंडिंग अपॉन कि आपकी मेंस्ट्रुअल लेंथ क्या है, कि कौन से दिन से आपको टेस्ट लेना है। इस तरीके का कंटेनर भी आपको इनिटो प्रोवाइड करता है। आइडियली आपको फर्स्ट मॉर्निंग यूरिन सैंपल ले, इसका मतलब ये है उठते ही जो पहला पेशाब आप करते हैं आपको लगभग 20 ml के आसपास इसमें कलेक्ट करना है। और इसके साथ में ये हमें कुछ हार्मोन स्ट्रिप्स मिलती हैं, एक पैक में लगभग 10 स्ट्रिप्स रहेंगी। ये जो स्ट्रिप्स हैं ये इन हार्मोन्स को 3 लेवल्स के जो हमने हार्मोन की बात करी थी, ईस्ट्रोजन, LH और प्रोजेस्ट्रॉन को चेक करेगा। इस किट को आप ओपन करेंगे, यूरिन में डिप करेंगे और ये जो मॉनिटर है इसमें स्लाइड करके फिर आप अपनी रीडिंग्स लेंगे। जब आप इसमें स्ट्रिप्स को डिप करते हैं तो मेक श्योर 15 सेकेंड के लिए कम से कम स्ट्रिप को आपको यूरिन में डिप करके रखना है। और जो प्रॉपर तरीके से आपके इंस्ट्रक्शन बुकलेट में दिखाया गया है कि किस तरीके से आपको ये स्ट्रिप को अपने मॉनिटर में फिट करना है, वैसे ही आप इसे फिट करेंगे। इसके बाद आपका ऐप जो है आपको रीडिंग देगा और वो रीडिंग कुछ इस तरीके की हो सकती है। लो फर्टिलिटी अगर वो दिखा रहा है इसका मतलब ये है कि अभी ovulation होने में काफ़ी टाइम है। ज़रूरी है कि आप नेक्स्ट डे फिर से इस टेस्ट को रिपीट करें।
अगर वो दिखाता है हाई फर्टिलिटी, हाई फर्टिलिटी का मतलब ये है कि हमारे ईस्ट्रोजन लेवल पीक में आ चुके हैं, अगले 2-3 दिन 4 दिन में कभी भी ovulation हो सकता है, तो ज़रूरी है कि आप हर एक दिन छोड़ करके अब रिलेशनशिप बनाना स्टार्ट करें। अगर ये दिखाता है पीक फर्टिलिटी, पीक फर्टिलिटी का मतलब ये है कि LH surge हो चुका है, अब अगले 24 या 36 घंटे में एग रिलीज़ होगा, तो इसलिए आपको आज के दिन और नेक्स्ट डे रिलेशनशिप रखना ज़रूरी है। और अगर ये दिखाता है कि प्रोजेस्ट्रॉन लेवल्स बढ़ गए हैं, इसका मतलब ये है कि ovulation हो चुका है। तो इस किट का एडवांटेज ये है कि ये आपको बता रहा है कि किन दिनों में ऑल्टरनेट डे रिलेशनशिप रखना है, और अगर अगले 24 घंटे में एग रिलीज़ होने वाला है तो आपका पीक फर्टिलिटी डे बता रहा है, और प्रोजेस्ट्रॉन लेवल्स को चेक करने के साथ में ये कंफर्म भी कर रहा है कि आपका ovulation हुआ है या नहीं। तो ये किट बहुत सिंपल है, इसको इस्तेमाल करना ईजिली अवेलेबल है, आप इसको इंटरनेट के ज़रिए ऑर्डर कर सकते हैं। बट अगेन जिस फ़ोन में आप इसको यूज़ करने वाले हैं उस फ़ोन को ध्यान में रखते हुए ही आप इसका किट का ऑर्डर करेंगे। Thank you.